अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आपसे Special chicken curry की रेसिपी शेयर करूंगी। तो चलिए आइए देख लेते हैं इस Special chicken curry को बनाने के लिए हमें किन इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत होगी। तो यहाँ पे मैंने वन एंड हाफ़ के जी के जितना चिकन ले लिया है और इसको मैंने वॉश करके बिल्कुल ड्राई कर लिया है। और यहाँ पे मैंने एक मीडियम टू लार्ज साइज़ का पोटैटो ले लिया है, उसे इस तरह के छोटे टुकड़ों में काट लिया है और फिर मैंने इसको ऑयल में फ्राई कर लिया है। और इसके अलावा यहाँ पे हाफ़ कप के जितना योगर्ट है और one cup and one fourth cup के जितना ये ग्रेटेड टमेटोज़ हैं। ये तकरीबन दो मीडियम टू लार्ज साइज़ के मैंने टमेटोज़ लिए हैं, उन्हें मैंने ग्रेट कर लिया है। इसके अलावा यहाँ पे मैंने टू मीडियम साइज़ के दो अनियन ले लिए थे, उनको मैंने फाइनली स्लाइस करके हाफ़ कप के जितने ऑयल में फ्राई कर लिया इस तरह से और उन्हें प्लेट में रख दिया ताकि ये ठंडे हो जाएं। ये हमें चाहिए होगा। तो चलिए देख लेते हैं स्पाइसेस में हमें क्या क्या चीज़ें चाहिए होंगी। तो यहाँ पे मैंने टेबल स्पून के जितना ये मिंट हमें चाहिए होगा जो कि हम लास्ट में यूज़ करेंगे, और टू टेबल स्पून के जितना फ्रेश कोरिएंडर हमें चाहिए होगा, और टू टू थ्री आप ग्रीन चिलीज़ यूज़ कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू your test. और यहाँ पे मैंने वन एट्थ टी स्पून के जितना ये क्लोव पाउडर ले लिया है, लौंग का पाउडर, और one fourth teaspoon black pepper powder मैंने ले लिया है। हाफ़ टी स्पून के जितना होल क्यूमिन चाहिए होगा हमें। यहाँ पे मैंने एक इंच की सिनेमन स्टिक ले ली है और ये फाइव ग्रीन कार्डमम है। और यहाँ पे हाफ़ टी स्पून के जितना मैंने ले लिया है टर्मरिक पाउडर और वन टीस्पून के जितना रेड चिली पाउडर ले लिया है। वन एंड हाफ़ टी स्पून के जितना चाहिए होगा हमें सॉल्ट, या आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग यूज़ कर सकते हैं। वन एंड हाफ़ टी स्पून के जितना गार्लिक पेस्ट चाहिए होगा और वन टीस्पून के जितना हमें चाहिए होगा जिंजर पेस्ट। तो चलिए आइए सबसे पहले चिकन को मैरिनेट कर लेते हैं। तो चिकन को मैरिनेट करना स्टार्ट करते हैं। एक बाउल ले लिया मैंने, इसमें चिकन डाल देंगे तमाम। तो स्पाइसेस ऐड करना शुरू करते हैं चिकन में। सॉल्ट डाल देते हैं चिकन में, ग्रीन चिलीज़, टर्मरिक, चिलीज़ डाल देते हैं, ये कार्डमम और सिनेमन स्टिक डाल देते हैं, क्यूमिन चला गया इसमें, clove powder and black pepper powder ये डाल देते हैं इसमें, जिंजर पाउडर, इस जिंजर पेस्ट डाल देते हैं और इसमें डाल देते हैं गार्लिक पेस्ट।
ऐड कर देते हैं इसमें टमाटो, ग्रेटेड टमाटोज़, और साथ इसके हम ऐड कर देंगे योगर्ट। योगर्ट को आप अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिएगा डालने से पहले। तो इसको मैंने मिक्स करके रखा हुआ है, ये डाल देते हैं। और अब इसको एक अच्छा सा मिक्स दे देते हैं। तमाम चीज़ों को आप मिक्स करके एक घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए छोड़ दें और फिर हम इसको कुक करना स्टार्ट करेंगे। और उससे पहले हमने जो अनियंस फ्राई करके रखे हैं वो भी इसके ऊपर क्रश करके डाल देंगे। आप चाहें तो थोड़ा सा इसको ग्राइंडर में क्रश कर लीजिए और चाहे तो हाथ से ही क्रश करके डाल दीजिए। इसको मैं हाथ से मिक्स कर लेती हूँ अच्छी तरह से ताकि तमाम स्पाइसेस चिकन को अच्छे से कोट हो जाएं। तो चिकन को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया और ये जो अनियन मैंने आपको फ्राई अनियन बताया था इसको मैंने थोड़ा सा ग्राइंड कर लिया है, ये डाल देते हैं इसके ऊपर। और अगेन इसको एक अच्छा सा मिक्स दे देते हैं और इसे छोड़ देंगे हम मैरिनेट होने के लिए तकरीबन एक घंटे के लिए और उसके बाद हम इसको कुक करना स्टार्ट करेंगे। बहुत अच्छा ये बन के तैयार होता है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा आपको। तो इसको भी मिक्स कर लेते हैं चिकन के साथ। तो चलिए आइए, चिकन को मैंने अच्छे से मैरिनेट कर दिया। इसमें मैंने फ्राइड अनियंस भी शामिल कर दिए हैं। अब मैं इसको एक घंटे के लिए मैरिनेशन टाइम दूंगी और उसके बाद हम इसको कुक करना स्टार्ट करते हैं। तो चलिए आइए चिकन को कुक करना स्टार्ट करते हैं। इसे मैरिनेट किए हुए तकरीबन एक घंटा हो गया। तो यहाँ पे मैं पैन मैंने रख दिया है, इसमें मैं थ्री फोर्थ कप की जितना ऑयल डाल दूँगी। ये वही वाला ऑयल है जिसमें मैंने अनियंस और पोटैटो फ्राई किए थे। और अब इसमें चिकन डाल देते हैं जो हमने स्पाइसेस के साथ मैरिनेट करके रखा था। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पहले इसे हम हाई हीट पे कुक कर लेते हैं और जो ही इसमें सिमर आना शुरू हो जाएगा एक अच्छा सा, तो हम हीट लो कर देंगे, लो टू मीडियम पे इसे कुक कर लेंगे यहाँ तक कि चिकन टेंडर हो जाए अच्छी तरह से। और जब हाफ वे डन हो जाएगा चिकन, तब हम इसमें जो फ्राइड पटेटोज़ हमने रखे हुए हैं वो इसमें ऐड करेंगे। तो इसको कर लेते हैं।
बहुत ही यमी ये बन के तैयार होता है और बहुत इजी है, बस आपने मैरिनेट करना है। ऑयल आप अपनी चॉइस के मुताबिक थोड़ा कम भी कर सकते हैं। तो जैसा कि आप देख सक रहे हैं, इसमें सिमर आना शुरू हो गया है। तो अभी हम इसको हीट इसकी बिल्कुल लो टू मीडियम कर देंगे। तो चलिए आइए इसको हल्का सा कवर कर देते हैं, हीट इसकी लो कर देते हैं और इसे पकने देते हैं। तो चलिए आइए चिकन को चेक कर लेते हैं। जी बिल्कुल चिकन हो रहा है, ये ऑलमोस्ट डन होने के करीब है, हाफ डन से भी थोड़ा ज़्यादा है क्योंकि पटेटोज़ हमारे फ्राई हुए में, तो इसलिए मैं इस पॉइंट पे इसको डाल रही हूँ। तो मैं ये एक मीडियम साइज़ का पोटैटो उसको मैंने फ्राई कर लिया था और वो डाल रही हूँ। आप चाहें तो आप ज़्यादा भी पोटैटोज़ ऐड कर सकते हैं, आपकी अपनी चॉइस है। इसको हिला लेते हैं थोड़ा अच्छा सा और मज़ीद इसे कुक होने देंगे जब तक कि चिकन फुली टेंडर नहीं हो जाता और पोटैटोज़ भी अच्छी तरह से कुक नहीं हो जाते। तो इसको अगेन कवर कर देंगे और मीडियम हीट पे इसे कुक करेंगे। तो चलिए आइए चिकन को देख लेते हैं। जी बिल्कुल चिकन डन हो चुका है, पोटैटोज़ भी हो गए हैं डन और चिकन भी बिल्कुल टेंडर हो गया, ऑयल भी सेपरेट हो गया। तो अभी मैं इसमें फ्रेश कोरिएंडर और मिंट डाल लूँगी और उसके बाद मैं इसको डिश आउट कर लूँगी। तो चलिए मिंट इसमें डाल लेते हैं, कोरिएंडर डाल देते हैं और मिंट डाल देते हैं और इसको मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। तो चलिए मैं आपको सर्विंग डिश में निकाल के फिर इसको दिखाती हूँ। Special chicken curry बिल्कुल तैयार है। मैंने इसे सर्विंग डिश में निकाल लिया है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत अच्छी इसमें ग्रेवी भी रहती है। आप इसे रोटी और चावल दोनों के साथ सर्व कर सकते हैं। मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि आप एक दफ़ा ज़रूर इसे ट्राई कीजिएगा। तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you. अल्लाह हाफिज़।